शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है ऐसे मैं आपको घबनाने की ज़रुद बिल्कुल भी नहीं है बिग ब्लीस है आपके साथ अभी डाउनलोड करें बिग ब्लीस एप और सिर्फ 10 मिलट में पाए अपना सारा समान बिग ब्लीस खुश्यों की अपनी दुकार भारत ने मैं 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 पाम तेल के आयाद में 33 दसम लब दो शून फीस्दी की कटोती की है जिससे मैं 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 पाम तेल के आयाद का आकड़ा गिर कर 5,14,022 टन हो गया है लेकिन इस दौरान आर्बिडी पाम ओलिन तेल के आयाद में इजाफ़क किया गया है Industry Body Solvent Extrators Association की माने तो भारत दुनिया का सबसे ज़ादा वेजिटेवल ओयल आयाद करने वारा देश है भारत ने मैं 2021 में 7,69,602 टन पाम तेल का आयाद किया था भारत का कुल वेजिटेवल ओयल आयाद इस साल मैं में घटकर 10,55,47 टन हो गया है जो एक की साल पहले 12,13,142 टन गुआ करता था बता दे कि भारत कुल वेजिटेवल ओयल आयाद का करीब 50 फीसिदी पाम तेल से आपूर्ती करता है वहीं सी की रिपोर्ट के मुताविक इंडोनेशिया ने 23 मई को कुछ शर्तों के साथ पाम तेल के निर्याद से प्रतिवन हटा दिया साथ ही पाम तेल के निर्याद पर लगने वाले टेक्स को भी कम कर दिया है ऐसे में संभावना जताई जारी है कि इंडोनेशिया से पाम तेल के एक्सपोर्ट को बढ़ाने में मदद मिलेगी साथ ही वैश्वी कीमत में भी असर देखने को मिल सकता है अगर पाम तेल के उत्पादक देश की बात करें तो इस साल मई महीने में कुरूड पाम तेल सीपियो के आयात में 4.909 फीसिदी की गिरावट दर्च की गई है जो कि इसी दोरान पिछले साल 7.555 लाग टन हुआ करता था जबकि आर्वीडी पाम ओलियन तेल के आयात में एक लाख की तेजी देखी गई है मैं बता दे कि ये 2.75 टन हो गया है खुरूड पाम कारनल ओयल 11.894 से घट का 4.265 हो गया है अगर सॉफ्ट ओयल की बात की जाए तो सोयावीन तेल का आयात इस साल मई में 3.7 तन बढ़ गया है जो कि एक साल पहले तक 2.67 लाग टन हुआ करता था इसी तरह सनफ्लार ओयल तेल का आयात इस साल मई में घटकर 1.8 लाग टन हो गया है जो एक साल पहले इस दोरान 1.75 लाग टन था बदादे कि भारत जादा तर पाम तेल का आयात इंडोनेशिया और मलेशिया से करता है जबकि बहुत ही कम मात्रा में प्रूड सौफ्ट तेल का आयात करता है इसमें सोयावीन तेल अर्जिंटीना से आयात किया जाता है जबकि सूरज मुखी के तेल को यूक्रेन और रूस से आयात किया जाता है ब्यूरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी